Hello students, एक बार फिर से हम लोग मिल रहे हैं और इस वीडियो में हम उन questions को tackle करेंगे जो basically grammar based और vocabulary based हैं तो इसमें जो सबसे पहला question आपके screen पर flash करेगा आज के तारीक का, वो है idiom से related question और ये आपके screen पर flash कर रहा है और ये जो question है, ये है fill in the blanks का और उसमें blank में fill करना है idioms आपको option के रूप में 4 idioms दिये गए हैं, पहला idiom है, पहले आप sentence पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद option पर गौर करिएगा चारो idioms की मैं meaning बता देता हूँ Turn a blind eye Turn a blind eye का मतलब होता है, to ignore somebody or something किसी चीज को या किसी व्यत्ति को अंदेखा कर देना उसको ध्यान न देना तो turn a blind eye का मतलब होता है, किसी व्यत्ति को अंदेखा कर देना या उसकी ओर ध्यान न देना, ignore कर देना Add fuel to the fire इसका मतलब होता है, आग में घी डालना यानि किसी भी व्यत्ति के गुस्से को और भढ़का देना क्योवी भी मामला है, situation है उसे और aggravate कर देना तो इसी को बोलते, add fuel to the fire Look forward to, यह पूरे set का मतलब होता है, किसी भी चीज के प्रत उमीद लगाए रहना आशा लगाए रहना, आशा लगाकर, उमीद लगाकर किसी के प्रतिक्षा करते रहना Look forward to होता है Look someone in the eye किसी भी व्यति को बिना डर के, बिना सहमे, उससे आँख से आँख मिला के बात करने के लिए word आता है Look someone in the eye तो अब आप देखिए sentence के मुताबे कि यहाँ पे कौन सा idiom fit होता है लिखा है, colleges cannot to ragging because of the anti-ragging act हाँ, cannot लिखा है अगर can होता या cannot नहोता तो कोई और आ सकता था लेकिन यहाँ पे cannot, क्यों नहीं ragging, ragging को क्या नहीं कर सकते हैं क्योंकि anti-ragging act आ गया है तो वो लोग ragging को ignore नहीं कर सकते हैं याने they cannot, यहाँ पे option ने correct और turn a blind eye to ragging because of the anti-ragging act question number 166 याने next question आपके screen पे flash कर रहा है इसको आप पढ़िए और इसमें जो certain changes है grammatical error का question है, आपसे कहता है sentence का है कई part को उसने क्या किया है, option के रूप में दे दिया है तो जिस option में आप को गलती नजार आती है, बस उसी option को tick करना है वही आपका answer है, तो इसका answer होगा B, इसमें grammatical error है और क्या error है? यह error है कि hundred, thousand, million, billion के पहले अगर कोई numerical adjective आया है, तो यह कभी भी plural में नहीं होगे अब यहाँ पे hundreds लिखा हुआ है, यही गलती है तो उसी तरीके से यहाँ पे hundreds रूपी note लिखा हुआ है, जो कि गलत है hundreds की जगा hundred होना चाहिए, तो गलती कहा है, option number B में आते हैं next question पे, कह रहा है कि identify the word that is misspelled यह चार option दिये हुए है, और चारो option में आप से कह रहा है कि कौन सा word misspelled है यानि किस की spelling गलत लिखी हुई है, अब जिस word की spelling गलत लिखी हुई है वहाँ पे वो आपका answer है, तो option number A, miscellaneous देखिए, यह सारे words की spelling आप लोग तयार कर लिए, भले आपका option एक ही इसमें सही होगा लेकिन बाकी जो चारों के हैं, कहीं न गई घूम फिर के यह किसी न किसी option में यह question में यह आ जाएंगे miscellaneous, बिल्कुल सही spelling में लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है vivid umbilical, यह भी सही लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है अगर आप biology के student रहे होंगे, तो आपने biology में पढ़ा होगा umbilical cord, एक ऐसा tissue नुमा नली नुमा चीज होता है, जो बच्चे के नाभी से और मा से जुड़ा हुआ रहता है उसी से बच्चे के लिए जो पोशक तत्व होते हैं, मा के पेट में बच्चे को सप्लाई होता है तो उसी को umbilical cord बोलते हैं, prophecy भी grammatically सही लिखा हुआ है, last वाला जो accommodation है, यह गलत लिखा हुआ है इसकी जो सही spelling होगी, वो होगी इस तरह से This is the right, double C, double M, याद रखना है, double C, double M, accommodation होता है accommodation मतलब होता है, रहने का स्थान, accommodation तो correct option है यह, अब कभी भी यह spelling आप से भूलनी नहीं चाहिए याद रखना है, accommodation में double C, double M ठीक, आते हैं, question number 168 पे यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे आपसे फिर से एक बार कई मुहावरे option में दियो होए है और जहां खाली अस्थान वाला part है, उसमें आपको यह fit करना है, मुहावरे कौन से आएंगे तो पहला है, option A, उसका मतलब क्या है, सारे मुहावरों का मतलब बता दे रहा हूँ C, I to I अब शाद्धी कर्थ पे मत जाए, आँख में आँख डाल के बात करने का मतलब नहीं है यहाँ पे है C, I to I का मतलब होता है, agree with somebody किसी भी वेति से जब आप सहमत होते हैं, उसके विचारों से तब आप I to I देखते हैं दूसरा option है, put your best food forward to इसका मतलब होता है, सर्व शेष्ट प्रदर्शन करना, अपने काम को बहुत ही सांदार्थ तरीके से करना To do your best option C, put your foot down इसका मतलब होता है, किसी भीक्ति का घोर विरोध करना, oppose करना, उसका विरोध करना Move up in the world Move up in the world दुनिया में ऊपर जाने का मतलब है, चले जाना नहीं, ऊपर जाने मतलब है प्रगति करना, तरक्की करना चार option दे दिया, आप sentence के हिसाब से देखते हैं कौन सा आएगा During the staff meeting, there was a lot of ruckus रuckus, ruckus का मतलब होता है, होगल, होगामा, शोर गुल, चीक, लोग उतल उतल शोर सरावा नहीं करने लगते हैं, उसी को रuckus बोलते हैं तो कह रहा है कि during the meeting, meeting के दौरान बहुत शोर सरावा होने लगा, since क्योंकि many, बहुत सारे लोग didn't with the authorities, हाँ, तो यहां पर क्या आएगा, option number A, didn't see eye to eye, मतलब authorities के साथ वो लोग सहमत नहीं थे, इसलिए क्या होने लगा, होगल, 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 तो यहां पर correct option होगा, option number A question number 169 है, और bold part में लिखा हुआ है, predecessor का opposite, predecessor का opposite होगा, option number D, successor, predecessor का मतलब होता है, पहले आने वाले याने हमारे पुरवज, successor का मतलब होता है, बाद बाला, जैसे अगर आप हैं, तो आपका predecessor कौन है, आपके फादर हैं, आपके दादा जी हैं, successor काउन होगा, आपके बच्चे होंगे, उनके बच्चे होंगे, वो आपके successor कहलाएंगे, तो यहां पर predecessor का opposite है, D, option, successor, question number 170, पैरा जंबल का question है, और इसमें, पहले सरसरी निगा से आप सारे sentence को पढ़ जाईए, और मैं बार बार आप से बोलता हूँ, कि इसके लिए जरूरी होता है कि कुछ words को पकड़ना, जैसे sentence number A पढ़ेंगे, तो उसमें लिखा है furthermore, furthermore मदलब और भी आगए, याने इसके पहले कुछ बात कह दी गई है, याने sentence number A नहीं हो सकता है, sentence number B कहता है, for example, if it begins in a city, माली जै ये शहर से शुरुआत अगर इसकी की जाए, तो for example, याने कुछ बात किया गया है, जिसका example यहाँ पर दिया गया है, याने ये भी first sentence नहीं हो सकता, ठीक है, अब देखते हैं, कह रहा है, first of all, make it as specific as possible, कह रहा है कि इसको जितना ही ज़्यादा specific wishes बना सकते हैं, आप बना सकते हैं, किसे बना सकते हैं, question करिए, किसे बना सकते हैं, sentence number D पढ़ेंगे, while writing a story, देखी आ गया, किसे बना सकते हैं specific story को, while writing a story or a novel, the setting is very important, कह रहा है कि कोई भी कहानी लिखते समय, setting important होता है, याने सारी बातें किसके लिए की गई है, story के लिए, याने correct option कौन होगा, जिसमें D आया हो, D beginning में आया हो, तो option C सही हो सकता है, या तो B, लेकिन D के बाद just option C, किसके support में आना चाहिए, writing रिटिंग है, story के support में, तो D के just बाद C आया है, option number A में, तो correct option क्या होगा, option number A, option number A, आते हैं next question में, देखिए भई, आपके exam में idioms and phrases बहुत आ रहे हैं, 3 question देखिए, आगे आद 10 question करा रहा हूँ, 10 question में से 3 question तो सीधे-सीधे idioms and phrases के ही बन गए, तो यहाँ पर फिर से एक बार question है, और 4 option आपके सामने दिया हुआ है, और 4ों में मुहावरे दिये हुए हैं, चारों मुहावरों का मैं अर्थ बता रहा हूँ, जो पहला मुहावरा है, question number 171 should be flashed, तो पहला है, nip it in the bud, nip in the bud एक ऐसा मुहावरा है, जिसका मतलब होता है कि शुरुवात में ही खत्म कर देना, शुरुवात में ही किसी चीज को खत्म कर देना, जैसे मालेजे कोई बीमारी आपको शुरु हुई, अब आप उसे पा ले हैं, तो वो बड़ा रूप ले सकती, इसलिए शुरुवात में ही उससे क्या कर दो, खत्म, कोई भी आदत बुरी आपको लग रही है, शुरुवात ही है, खत्म कर डाली है, अगर आप दिन भर में आपके पॉकेट का जो खर्च है, वो पचास रुपए है, तो पचास रुपए में से आपने उसे कर दिया, तीस रुपए, आप घूमने पर खर्च करते थे, दो हजार रुपए, तो आपने खम खर्च कर दिया, उसको एक हजार पर, तो कटावती करकर के जो बचाताब करते हैं, उसे बोलते हैं, कट कॉर्णर्स, किल्ड टू बर्ड्स विद अ स्टोन, ये हम लोग खोब बोलते हैं हिंदी में, एक तीर, दो निसाने, यानि एक ही काम से हम दो लक्ष को हासिल कर पाते हैं, उसी को बोलते हैं, एक, तीर, दो निसाने, इसका मतलब होता है, बोश्ट फुल्नेस, मतलब किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा के, जैसे करने डीने मानना, बढ़ा चढ़ा के कहना, आप कहीं गए, घूमे, टहले, आप बहुत सिंपल वे में आपने चीजों को किया, लेकिन आप आये तो कहें, उसको बढ़ा हाइपरबोलिक अंदाज में आपने बताया, तो ये है, अब सेंटेंस बढ़ते हैं, जो बातचीत जो था, वो बातचीत कहां किस ओर बढ़ रहा था, जगड़े की ओर बढ़ रहा था, इसलिए आए, अब आपको जब लगा, यार ये बातचीत तो जगड़े का रूख अक्तियार कर रहा है, तो जगड़े का रूप जगड़ा का रूप न लेने पाए उससे पहले ही क्या करना है शुरू में ही खतम कर देना है तो इसके लिए कौन सा मुह हो रब मैंने बताया था है येस option A, nipped it in the bud बड माने कली होता है, nip माने कुतरना होता है जब आप कली पर ही उसको तोड़ दोगे, यानि शुरुआत में ही तोड़ दोगे तो जगड़े की गुझाइस खतम हो जाएगी आते हैं question next में, question number next आपके screen पर flash कर रहा है एक बार फिर से, पारा जंबल का question है, सरसरी निगास है, सारे ये sentence को पढ़ लिजे और देखिए किस approach से मैं solve करता हूँ, प्लीज आप उसी pair बना लिजे, ज़्यादा नहीं, दो-दो sentence का pair बनाईए अगर pair, पहले तो एक pair में answer आ जाएगा लेकिन अगर एक pair कई option में आगे, तब आपको दूसरा pair बनाने की ज़रुद पढ़ेगी, otherwise धें तो देखते हैं, पहला sentence शुरुवात हुआ है therefore, therefore जब भी आता है ये concluding line होता है concluding मतलब last वाली line, निशकर्स निकालने के लिए therefore का use हम करते हैं यानि यही line last line होगी, तो जिस option में option a last में आया होगा, वही answer आपका correct होगा, वही sequence बनाएगा और ऐसा cable C में है, और किसी में नहीं है, तो B, D, C, A का आपका correct order बनेगा देखिए मैं कैसे trick से पकड़ रहा हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है, time waste नहीं करना है, कुछ चीज़ें जानना है जैसे therefore कब बोलते हैं, जब आप किसी बात का निशकर्स देना होता है आपको C में तो correct option हो जाएगा, option number C, अगला जो question आपके screen पर flash कर रहा है, question number 173, वो grammatical errors से related बात पूछ रहा है कि कह रहा है किसी part में grammatical error है क्या, तो जी हाँ, part में error है, अब देखिए मैं बोलता हूँ, ध्यान दीजेगा, I had to go to the doctor, मुझे doctor के पास जाना पड़ा, because, क्योंकि, I was not bear the pain, bear the pain मने, दर्द बर्दास्त न करना, I was not bear the pain in my tooth में अपने दांत में दर्द बर्दास्त नहीं कर, क्या हो सकता है, कर सका या कर पाया, यहाँ पे आपकी capability और छमता को बता रहा है दोस्त, यहाँ पे was तो होगा नहीं, क्या आना चाहिए, यहाँ पे यहीं पे आना, I was not bear the pain की बजाया आना चाहिए, I could not bear the pain, बात past में हो रही है, इसलिए can नहीं लगा रहा हूँ, मैं present में होता तो can लगाता, past में हो रही है, तो could लगाऊँगा, I could not bear the pain in tooth, दांत में मैं यह दर्द बर्दास्त नहीं कर सका या नहीं कर पाया, हमारी incapability को शो कर रहा है, तो can या could इस्तेमाल होगा, आज के वीडियो का last question है, वो यह है, आप से पूछा गया है कि the fear of water, यह group of words है, one word substitution का question है, और आपके screen पे flash कर रहा है, one, the fear of water, कह रहा है कि पानी से डर, fear मतलब डर, पानी का जो डर होता है, वो पानी का डर को एक word में क्या बोलेंगे, तो इसका सही option है hydrophobia, अब hydrophobia, ऐसे याद करिये, phobia जो होता है, phobia, इसका मतलब होता है fear, fear माने होता है, डर, अब ये किसी के साथ अगर suffix की तरह आएगा, तो उसका डर हो जाएगा, hydro का मतलब होता है, पानी, water, hydrophobia माने पानी का डर, अब जिसके साथ आप phobia डाल देंगे, उसी का डर हो जाएगा, बुक को बोलते हैं, बिबलियो, बिबलियो phobia माने किताबों का डर, exam के साथ जोड़ दीजे, exam phobia, परिक्षा का डर, ठीक है न, तो यहाँ पे कह रहा है fear of water, याने इसके लिए एक शब्द क्या होगा, hydrophobia, लेकिन मैं आपको ये भी बता देता हूं, कि बाकी जो phobia लिखे होएं, उनका क्या मतलब है, पहला है क्लैस्ट्रोफोविया, क्लैस्ट्रोफोविया का मतलब होता है कि किसी भी अस्थान में जब आपको कैद कर दिया जाता है, किसी सीमित जगह पे आपको रहना पड़ता है, तो उसे बोलते हैं क्लैस्ट्रोफोविया, तो कहीं सीमित अस के शिकार अगर हैं तो आप घपड़ा जाएंगे आप से का दिया कि इस घर से बाहर नहीं निकलना है है वो आपका घर रोज आप निकल रहे हैं लेकिन आप सको आज कैद कर दिया गया नजर बंद कर दिया गया आप ब्याकुल हो जाएंगे आप परेशान हो जाएंगे आप अकेले पन का डर, आप सब के साथ हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे ही आप अकेले हुए, अपने घर में ही हैं, लेकिन आपको हालत आपकी खराब होने लगी, अप क्या होगा मेरा, तो ऐसी जो फिलिंग घबराहत आती है, वो होती है, आप अकेले पन का जो भय है, वो ह लास्ट है पाइरोफोबिया, पाइरोफोबिया वाला जो व्यक्ति होता है, वो डरता है आग से, उसके सामने अगर आग जल रही है, तो वो डरेगा, उसके इर्द गर्द आग अगर दिग गई तो वो डरेगा, तो आग से डरने वाला जो व्यक्ति है, उससे हम बोलते हैं मैं जितने भी idioms कराता हूं, group of words आपको बताता हूं, meaning बताता हूं, उनको आप note करते रहा करिए, बाद में revision किया करिए, क्योंकि ये बेहर important questions हैं, जो मैं आपको आपके 2000 आगामी, जो means का paper tier 2 होने वाला है, उसके लिए discuss कर रहा हूं, तो उमीद है आप लोग ऐसा ही कर रहे ह होंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then, goodbye.